Hello guys, welcome back to my channel. तो दोस्तों मैं लेकर आ गई हूँ Maid,s Revenge के एपिसोड 12 की हिंदी एक्सप्लेनेशन। तो चलिए दोस्तों देरी न करते हुए एपिसोड और वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो एपिसोड की शुरुआत में हमें दिखाया जाता है कि डोंग और यूजे की टक्कर हो जाती है। वहीं पे यूजे के हाथ में बहुत सारे पेपर्स और फाइल्स होती हैं जो कि नीचे ज़मीन पर गिर जाते हैं। तभी वो दोनों जो है उठाने के लिए कोशिश करते हैं। तभी यूजे कहता है कि तुम रहने दो, मैं खुद उठा लूँगा ये सब। वहीं पे वो पूछता है डोंग से कि तुम आज इतनी अनकंफर्टेबल से क्यों लग रही हो, क्या हुआ है, कुछ हुआ है क्या? तभी वहाँ पे डोंग कहती है कि शायद इसलिए था कि क्योंकि मैं सुबह जो उठ गई थी। तभी वहाँ पे यूजे से वो पूछती है कि आप इतनी जल्दबाजी में कहाँ जा रहे थे, आखिर क्या हुआ ऐसा? जहाँ पे यूजे उसे बताता है कि आज रात को जो है जी फैमिली हमारे घर पर डिनर को आने वाली है, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं सारे काम पहले निपटा लूँ। वहीं पर डोंग कहती है कि अच्छा इसका मतलब ये है कि आप बिजी हैं। वहीं पर वो कहती है कि चलिए आप अपना काम कीजिए। वहीं पे यूजे कहता है कि हाँ मैं अपना काम कर रहा हूँ, तुम भी जो है आराम कर लो, हम रात को मिलते हैं डिनर पर। वहीं पे यूजे जो है चला जाता है। तो डोंग देखती है कि नीचे ज़मीन पर एक पेपर पड़ा होता है, तभी उसे उठाती है और यूजे को आवाज़ देती है उसे लेने के लिए। जब यूजे जा चुका होता है और फिर हमें नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है कि सभी लोग जो है डिनर टेबल पर बैठे होते हैं। वहीं पर जी भी आ जाती है, उसके फादर भी बैठे होते हैं। उसके फादर जो है ड्रिंक करने के लिए सबको चेयर्स करते हैं। जहाँ पे त्यांग जो है कहता है कि आज मेरी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं है तो मैं जो है ड्रिंक की जगह पर टी पीना पसंद करूँगा। तभी उसके फादर जो है ये बात सुनकर नाखुश होते हैं। वो कहते हैं कि तुम तो बहुत ज़्यादा हैवी ड्रिंकर हो, तो मेरे सामने दिखावा मत करो। तभी वहाँ पे त्यांग को भी जो है बुरा लगता है। तभी वो जो है कहता है कि ठीक है, आपके कहने पर मैं एक सिप पी लेता हूँ। वहीं पे वो जो है उनके सामने एक सिप ले लेता है वाइन की, और वहीं पे जी के फादर खुश हो जाते हैं। फिर हमें दिखाया जाता है कि जी जो है डोंग को चिढ़ाने के लिए उससे कहती है कि वैसे तुम्हारी लाइफ कितनी खूबसूरत है, तुमने जो है आखिरकार अपनी आइडेंटिटी प्रूफ कर ही दी और अब तुम नेक्स्ट मंथ शादी भी करने वाली हो यूजे से, कॉन्ग्रेचुलेशन। जहाँ पे डोंग जो है उससे कहती है कि थैंक यू। फिर वहीं पे जी के फादर भी जो है त्यांग की मॉम से पूछते हैं कि यूजे और डोंग की शादी पहले कैसे हो सकती है, अगर इनकी शादी पहले होगी तो फिर त्यांग और जी की शादी कब होगी। तभी वहाँ पे त्यांग की मॉम जो हंसते हुए कहती है कि वैसे तो आपको त्यांग ये बात बताना चाहता था, लेकिन मैं ही आपको बता देती हूँ, अभी सिचुएशन थोड़ी सी टेंस चल रही है, जैसे ही सब कुछ ठीक हो जाता है तो हम जो है इसके बारे में बात करेंगे। तभी वहाँ पे जी के जो फादर होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा गुस्से में आ जाते हैं, चिल्लाते हुए बोलते हैं कि क्या सब कुछ ठीक हो जाएगा और कब ठीक होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है, हमें जो है इनकी शादी के बारे में सोचना होगा। आपको तो पता ही है कि इस शहर में जो है सबको पता चल चुका है कि हम दोनों जो है रिश्तेदार बनने वाले हैं बहुत जल्द, तो हमें इन दोनों की शादी करवा देनी चाहिए। तभी वहाँ पे त्यांग को जो है सब सुनकर गुस्सा आ रहा होता है क्योंकि वो जो है उसकी मॉम पर चिल्ला रहे होते हैं। तभी वो जो है खुलेआम सबको बता देता है, उसके फादर के सामने बोल देता है कि मैं जो हूँ जी से शादी नहीं करना चाहता हूँ। तभी यहाँ पे इसके फादर और भी ज़्यादा गुस्से में आ जाते हैं और बोलते हैं कि क्या कहा तुमने, वहीं पे वो बोलते हैं कि क्या तुम्हें लगता है कि जी जो है तुम्हारे लायक नहीं है? तभी वहाँ पे त्यांग कहता है कि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि मैं तो ये कहना चाहता हूँ कि मैं जो हूँ जी के लायक नहीं हूँ। और वहीं पे जी के फादर को जो है बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा होता है। वहीं पे त्यांग की जो मॉम है वो मामले को ठंडा करने की कोशिश करती है। वो कहती है उसके फादर से कि अभी ऐसा कुछ भी फिक्स नहीं है, वो तो बस यूजे की जिद के कारण मैंने जो उससे झूठ बोल दिया कि अगले महीने का मुहूर्त जो है शुभ है, ऐसा कुछ भी नहीं है, अगर होता तो हम आपको इनविटेशन कार्ड ज़रूर भेजते। आप टेंशन मत लीजिए, सबसे पहले त्यांग और जी की ही शादी होगी, बाद में यूजे और डोंग की शादी होगी। तभी वहाँ पे जो जी के फादर है वो खुश हो जाते हैं। फिर वहीं पे वो जो है डोंग को ताने मारते हुए नजर आते हैं बातों ही बातों में। कहते हैं कि मुझे वैसे काफ़ी ज़्यादा बुरा लगा कि डोंग फैमिली में एक ही रात में सारे लोग ख़त्म हो गए, एकदम से सब कुछ इतना बुरा हो गया। वहीं पे वो कहते हैं कि वैसे मिस डोंग आप कितनी ज़्यादा मिस्टीरियस हैं, आपको 20 साल तक किसी ने भी देखा नहीं, आप असली डोंग तो है ना। वहीं पे वो जो है त्यांग की मॉम से बोलते हैं कि आपने चेक तो कर लिया ना, ये असली डोंग तो है ना। जहाँ पे त्यांग की मॉम जो है हल्की सी मुस्कान के साथ बोलती है कि हाँ हाँ आप चिंता मत कीजिए, हमने सब कुछ चेक कर लिया है, हम फिर से थोड़ी ना कोई गलती कर सकते हैं। फिर तभी दिखाया जाता है कि उसके फादर जो है फिर से डोंग की बुराई कर रहे होते हैं, वो उसकी मॉम की बेइज्जती कर रहे होते हैं। वो कह रहे होते हैं कि जो डोंग की जो मदर है वो काफ़ी ज़्यादा चालबाज औरत थी। जहाँ पे डोंग को जब गुस्सा आता है तो यूजे जो है उसका हाथ पकड़कर उसे शांत रहने के लिए कहता है। वहीं पे त्यांग जो है डोंग की तरफ देख रहा होता है। वहीं पे जी के फादर जो उसकी मदर की बेइज्जती करे जा रहे होते हैं, कह रहे होते हैं कि डोंग की मदर ने कैसे धोखे से मिस लू को रिप्लेस कर लिया और डोंग फैमिली में शादी कर ली और लीगली वाइफ बन गई। और ये बात जो है सबको पता है, ना जाने डोंग फैमिली में ऐसे कौन-कौन से राज है जिनके बारे में हमें अभी तक पता भी नहीं है। वहीं पे डोंग को और भी ज़्यादा गुस्सा आता है, तभी वो अचानक से अपनी कुर्सी से खड़ी हो जाती है, लेकिन वो कुछ भी नहीं बोलती है, वो बस इतना बोलती है कि मैं बाथरूम जा रही हूँ। फिर हमें दिखाया जाता है कि डोंग जब आ रही होती है वॉशरूम से बाहर, तभी वहाँ पे जी खड़ी होती है। जी उसे कहती है कि क्या हुआ, मेरे फादर ने तुम्हारी फैमिली के बारे में सच बताया तो तुम सुन नहीं पाई क्या? जहाँ पे डोंग कहती है कि नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, वो इस घर में जो है मेरा थोड़ा सा दम घुट रहा तो, तो मैं थोड़ी सी फ्रेश एयर लेने आई थी बाहर। वहीं पे जी जो है बेइज्जती करती हुई नजर आती है डोंग की। वो कहती है कि पहले मैं तुम्हें समझ नहीं पाई थी, लेकिन मैं तुम्हें अब अच्छी तरीके से समझ गई हूँ। इतना तो मुझे पता चल चुका है कि तुम्हारी फैमिली किस तरीके की थी, मुझे पता चल चुका है कि तुम्हारी मॉम ने किस तरीके से धोखे से किसी और की जगह लेकर तुम्हारे डैड से शादी की थी। इतना तो समझ में आ गया कि तुम्हारी मॉम कोई सिंपल औरत नहीं थी। सच सच बताना, तुम्हारी मॉम ने तुम्हें सिखाया है ना ये सब कि किस तरीके से किसी और के हस्बैंड्स को काबू में करते हैं। जहाँ पे डोंग को ये सब सुनकर बहुत ज़्यादा गुस्सा आ जाता है। वो कहती है कि मिस जी तमीज़ में रहिए, कहीं ऐसा ना हो कि आप पर ही आपके जो शब्द हैं भारी पड़ जाएं। जहाँ पे जी कहती है कि मैं तो बस कह रही हूँ, मेरे अंदर इतनी हिम्मत कहाँ कि मैं इतनी बेशर्मी दिखा सकूँ तुम्हारी तरह। बल्कि तुम्हें तो पहले से ही पता था कि तुम जो है असली डोंग हो और तुम यूजे की फियांसे हो, उसके बावजूद भी तुम गवर्नर के बेड तक पहुंच गई, वाह। जहाँ पे डोंग भी जो है जी से कहती है कि अच्छा कहीं तुम भी तो ये सब नहीं कर रही हो मेरी तरह।
तुम भी जो है तियांग के करीब भटकती रहती हो, उसके करीब जाने की कोशिश करती हो, लेकिन तियांग जो है तुम्हें बिल्कुल भी भाव नहीं देता है। तियांग तो बल्कि मेरे आसपास भटकता रहता है, ऐसा क्यों? जहाँ पर जी को जो है बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है, वो जो है डोंग को चांटा मारने की कोशिश करती है, लेकिन तभी वहाँ पे तियांग आ जाता है और जी का हाथ पकड़ लेता है। वहीं पे जी को गुस्सा आता है तभी वो कहती है कि मेरा हाथ छोड़ो, मैं तुम्हारी फियांसे हूँ, तुमने देखा ना कि इसने मेरे साथ कितनी बदतमीजी से बात करी। तभी यहाँ पर डोंग को भी गुस्सा आता है, तभी वो कहती है कि प्लीज़ मिस जी, आप जो है सही और गलत को मिक्स मत कीजिए, आपने जो है पहले शुरुआत की थी इसलिए मैंने ख़त्म किया है। जहाँ पे जी को गुस्सा आ रहा होता है, वहीं पे तियांग उससे कहता है कि आज तुम हमारी गेस्ट हो तो मैं तुमसे कुछ भी बहस नहीं करना चाहता हूँ। वहीं पे वो उससे ये भी कहता है कि अगर तुमने डोंग को फिर से परेशान करने की कोशिश करी या उसे हर्ट करने की कोशिश करी तो मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। वहीं पे डोंग और जी तो एकदम हैरान हो जाते हैं तियांग की ये बातें सुनकर, और फिर तियांग डोंग का हाथ पकड़कर जी के सामने से उसे ले जाता है। वहीं पे जी जो है चुपचाप खड़ी देखती रह जाती है और पीछे से चिल्लाती हुई बोलती है कि डोंग ज़्यादा प्राउड फील मत करना। फिर हमें दिखाया जाता है कि डोंग जब जा रही होती है तियांग के साथ सीढ़ियों से, तभी वहाँ पे वो रुक जाती है और तियांग से कहती है कि जो मैंने कहा जी से उसे सीरियसली मत लेना, वो सब मैंने उसे चिढ़ाने के लिए कहा था, गुस्सा दिलाने के लिए कहा था। वहीं पे फिर कहता है तियांग, हाँ मैंने ऐसा कुछ भी नहीं सोचा है। फिर तभी वहाँ पे डोंग से कहती है कि वो तुम्हारी फियांसे है, वो मैं नहीं हूँ जिसके साथ तुम जो है ऐसे बिहेव करो, उसे डरा धमका सको। वो तुम्हारी फियांसे है तो तुम्हें उससे थोड़ा सा अच्छे से पेश आना चाहिए, ऊपर से वो जी फैमिली से बिलोंग करती है। फिर तभी वहाँ पे तियांग जो है उसे कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता है, वो कहता है कि गेस्ट जो है वेट कर रहे हैं हमारा बाहर, तो मैं जो है बाहर जा रहा हूँ, तुम्हें भी बाहर चलना चाहिए। और फिर हमें नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है कि सब लोग बाहर होते हैं, जी और उसके फादर जो है घर जा रहे होते हैं। तभी वहाँ पे जी जो है तियांग से बोलती है कि कम से कम तुम मुझे गाड़ी तक तो छोड़ सकते हो ना। वहीं पे तियांग जब गाड़ी तक छोड़ने जा ही रहा होता है कि अचानक से वहाँ पे कुछ लोग जो छिपे होते हैं बंदूकें लेकर, वहीं पे वो जो है गोलीबारी करना स्टार्ट कर देते हैं। जहाँ पे सब लोग जो है इधर उधर छिप जाते हैं, तियांग जो है डोंग को बचाने की कोशिश करता है क्योंकि वो गोली जो है डोंग के ऊपर ही चलने वाली थी। और वहीं पे यूजे जो है जी को प्रोटेक्ट करता है, वो उसे चुपके से गाड़ी में बैठा देता है। वहीं पे जो तियांग की फैमिली होती है वो भी छिपी हुई होती है। वहीं पे तियांग जो है पूरी कोशिश कर रहा होता है डोंग को प्रोटेक्ट करने की, और वहीं पर ढेर सारी गोलियां चल रही होती है कि तभी अचानक से एक गोली जब डोंग के ऊपर आ रही होती है तो तियांग जो है उसे अपने सीने पर ले लेता है। और वहीं पर तियांग को जब उसके सीने पर गोली लग जाती है तो उसकी हालत बहुत ज्यादा खराब हो जाती है। वहीं पर डोंग जैसे ही देखती है कि तियांग को गोली लगी होती है तो वो तियांग के पास जाती है, उसके सीने पर हाथ रखते हुए कहती है कि तियांग तुम्हें दर्द हो रहा है क्या? वहीं पे वो जो है तियांग के लिए अपनी परवाह दिखा रही होती है। और दोस्तों यहीं पर एपिसोड 12 की एंडिंग हो जाती है। तो दोस्तों मैं मिलूंगी मेरे नेक्स्ट वीडियो में एपिसोड 13 की हिंदी एक्सप्लेनेशन के साथ। आपको ये एपिसोड कैसा लगा comment बॉक्स में comment कर जरूर बताएं। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें। And thanks for watching my video.